कोई चिंता की बात निए जो डूबना है प्रदेश को तो डूबेगा मतलब दस वर्स में चाए मेरे सरकार रही हो चाए आपकी रही हो किसी मैं स्वेहम शिक्षा मंत्यूँ अपरादी होंगा कोई चिंता की बात नि लेकिन आप कम से कम इन 10 सालों से इन जितनी कोचिंग संस्टाइं चल रही है इन की जितनी परिक्षाएं हुई है उनके परिक्षा के रिजल्ट के साथ आप एक टीम लगा करके इनका पोस्ट माटम करो तब आप कोई समझ में आ जाय के ये बीमारी कहां से चली है ये बिमारी इन व्योसाईयों के थ्रू चली है मैं और आप पेपर आउट करेंगे पेपर लओंगा पांथ लाग दे दूँगा आठ लाग दे दूँगा मैं क्या दो करोड पांच करोड आठ करोड दे सकता हूं क्या भै ये सारे के सारे जो पैसे देने वाले बड़े बड़े दिग्यत लोग है जो कोई दस करोड में पेपर ले जाता है कोई तीन करोड में ले जाता है कोई दो करोड में ले जाता है फिर अपने कोचिंग संस्तान में रिजल्ट लाता है और उसके बाद बड़े बड़े पोस्टर बहां लगाता है मेरा हंडेट पर्षेंट सेलेक्शन ये है बिमारी की जड़ अगर मार करना चाहते है तो यहां करो तब तो जाकर के इसको कोई रोक सकोगे बाकी से केवल मन को संतुष्ट करने का काम करो तो ये राजस्तान के उस गरीब बच्चे के साथ न्याय नहीं होगा जो बड़ी मुश्खिल जो पढ़ता है अपने घर में बुड़े माब आपको भूखे मारक पढ़ता है और उसके बाद परिक्षा के लिए जाता है रोता हम घर लोटता है क्या दुख नहीं होता है हम लोगा के मन में कोई रहम नहीं है कि आखिर उस बच्चेगा क्या होगा जो अपनी बड़ी पीड़ा के साथ पढ़ता है इन सारे पैसे वाले लोगों के पास में है आपने सारी सरकारी नोक्रियों को बेज दिया मैं बहुत कड़वासत बोल रहा हूँ आज जो पिछले आठ साल में नोक्री में लगे न उन सब का भी पोष्ट माड़न कराओ आपको लगे आदा फटी मामना निकलेगा कोई है नहीं कोई सोचने वाला है इस पर कि आखिर उसके दर्द को कौन जानेगा हैना जिस प्रकार से हमने परिक्षा के माद्यम से इन पैसे वाले लोगों को उतार करके सारे के सारे उन गरीबों की आसाओं के ओपर पानी फेर दिया रात और दिन पढ़ता है पूर का प्यासा पढ़ता है गर बेच करके पढ़ता है खेट बेच करके पढ़ता है लेकिन जब उसका सेलेक्शन नहीं होता तो जहर खा के मरता कोई स्पीडा को समझने के लिए तैयार नहीं है और हम इस कानून को ला करके दुनिया को बताना चाहरे है कि हमने इतना बड़ा खानून कर दिया इस कानून से कुछ भी नहीं होगा, मैं आज आपको कह रहा हूँ ये जो आपने नए प्रावधान जोड़े हैं मैं सोचता हूँ कि मुझे कुछ बोलने की इच्छा नहीं मुझे बहुत दुख है इस बात का क्या होगा ये किस तरह की गेंग पाल नहीं है उन्हें मैं उस दिन में पूछा था कि मैंने काई ये शिक्षा संकुल पे है जिन लोगों को ड्यूटी पे लगाया इसको लगाने वाला दोशी कौन है इसके कारण से पेपर जो हैना काट करके निकाल लिया ये तो ठीक है भागिया हमारा अच्छा था कि सवाई मादोपुर की घटना खुट गई और एसो जी को उसमें हाथ में लग करके कुछ केस लग गया अगर वो केस नहीं लगता तो आज आपके सारी नोकरी पर इन सब बड़े बड़े दलालों के स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे होते और मेरा गरीब का बच्चा अपने घर लोटके जाता क्या दुर्भा किया है और इस कारण से केवल इसके लिए खुश मत हो जाओ कि हमने कानून बहुत सक्त बना दिया इतलिए अपरादी रुख जाएगा नए सिस्टम को बदलना होगा यह परिक्षा का सिस्टम चेंज करना होगा मैं सोचना हो कि क्या हम इतने अकल बंद बैठे हैं क्या इस वह ब्यवरस्ता को चेंज नहीं कर सकते क्या एक ही पेपर हार राजस्थान में 20 लाख बच्चों को दिया जाए क्या इसका कोई ऑल्टरनेट नहीं हो सकता इसका ऑल्टरनेट शोचना चाहिए कि हम परिक्षा को टूड़े टुगड़े में कैसे कर सकते हैं आरे साथियों जैसा कि आप सभी का एक्जाम का टाइम चल ला है जिससे रोजाना कई घंटे की फोन का इस्तमाल कर रहा है जिसके करण हमारी आखों पर बुल्यू रेज का बहुत जादा प्रभाव पढ़ रहा है इसी इस हमस्या को दूर करने के लिए नेचर से और की तरब से एक आई माक्स मिला केलो माइल हरी चाय गुलाब का जल और कई सुगंधी जड़ी ब्यूटियों के अर्क का इस्तमाल किया गया है जो हमारी आखों की मांस्पेशियों को अराम देता है नेमित परियोग से डिश्टल आइस्टेन को कम करने में मदद मिलती है यह अइसोजी अंपी आई उस से पर्माडित है। इसका कैसे करhält ेंगे सात्यव सस्तमाल इसको आप नाइट में यूज कर सकते हैं या फिर दिन में आप रेलेक्स कर रहे हैं तब यूज कर सकते हैं इसका लिंक comment box में पिन कर दिया है वहां से आप ले सकते हैं को बचा पाओगे आकि आप और मैं कितने भी कानून बदल कर दे आपका वो जात करेगा आपका वो अधिगारी आएगा आपने का भी शेशन जच्च के नीचे इंडियुक्ति नहीं होगी इसके अलग से कोट होगा बहुत अच्छी बात है प्रोविजन जो आपने डाले हैं को स्वागत यों कि स्वागत करता हूँ पर इंप्रोविजन को लागु तो आप और महीं करूंगा कून करेगा जब हमी ठीक नहीं हैं तो इन प्रोविजन क्या रोहेंगे अंदर बैठे बैठे हैं जब तक हमारा दिल और दिमाग ठीक नहीं होगा ना इस बिमारी का इ Scalia न लेकिन अब वो निराश्चा में आ गया है। उसको लगा कि आप कोई रास्था नहीं है। और इस कारण से मैं सूझता हूँ कि आप जिस भावना से लाया है। मैं आपकी भावना की इज़त करता हूँ। लेकिन केवला आपकी भावना इन वैमानों को नहीं रोक सकेगी। इसको रोकने के लिए हमको सिस्टम को बदल करके और तुरंद उस पर ध्यान करना चाहिए। कानून 302 का बना हुआ है क्या मर्डर रुग गये। आप भी जान रहें रोज के रोज पोक्सो कोट में आजीवन कारावा सुरा क्या वेविचार रुग गया है। अपरादी को दंड मिल सकता है। अपराद बंद नहीं हो सकता है। अपराद बंद करने के लिए जो सिस्टम होते हैं उस सिस्टम में चलो। एक मात इस देश में ब्रश्टाचार की बटी में देश जल रहा था। केवल और केवल एक तरह से प्रत्यक व्यक्ति का खाता खुलवा कर देश के प्रदान मंती में सारा का सारा बेनिफिट उसका सीधा खाते में डाला। बैमानों को चोट लगी नहीं लगी। उस तरब अपना दिमाग पचाओ। उस तरब अपना दिमाग लगाओ। किस बीमारी का इलाज कहां है और कैसे हो। इस बारे में चिंता करने की कोशिश करो। मैं जिनको मैं कई बार इधर सीकर और इधर घया तो मैं सोचता हूँ कोचिंग संस्तान की बिल्डिंग देगे ना तो टोपी गिर जाए नीचे से क्या चीजे यार भगवान ने क्या लक्ष्मी वहीं बरसा ही है और जो बाकी संसा है उसका कारण यह है कि हमने अपनी दुकान को इतने कमजोर कर दी है कि जहां बच्चे अच्छी तरसे शिक्षा लेकर करके हम जैसे गरीब पढ़कर के यहां आगए अब वो रास्ते नहीं है और इस कारण से मेरी बहुत बीदर में प्रांचना है इस बिमारी का इलाज से यह बच्चे को कानून से नहीं होगा कानून के लागा होगा और उसमें आपका रहे धन्यवाद थैंक्यू